Chandrayaan-2 बेशक पूरी तरह से सफल न रहा हो, लेकिन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी ISRO के कदम थमे नहीं हैं और वो अंतरिक्ष में भारत का परचम लहराने की योजना पर काम कर रहा है। जी हां, ISRO चीफ के सिवन ने आज नए साल के मौके पर देशवासियों के सामने इस साल के लक्ष्य और योजनाएं पेश की, जिसमें दो अहम मिशन के बारे में बताया गया है। तो कौन से हैं वो मिशन जिसके दम पर भारत रचेगा इतिहास, इस रिपोर्ट में देखिए।
साल 2019 में भारत को अपने महत्वाकांक्षी मिशन चंद्रयान-2 की सफलता का बेसब्री से इंतजार था, लेकिन ये मिशन पूर्ण रूप से सफलता हासिल नहीं कर पाया और लैंडर विक्रम का संपर्क ऑर्बिटर से टूट गया। लेकिन ISRO ने चांद पर पहुंचने की अपनी उम्मीदें नहीं टूटने दी है, जिसकी जानकारी आज खुद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के प्रमुख के सिवन ने दी है। जी हां, नए साल पर ISRO चीफ के सिवन ने 2019 की उपलब्धियों और 2020 के अपने लक्ष्य की जानकारी दी। सिवन ने साल 2020 में गगनयान और चंद्रयान 3 मिशन की तैयारियों के बारे में बताया। इसके साथ ही ISRO चीफ ने कहा कि अंतरिक्ष विज्ञान के जरिए हमारी कोशिश देशवासियों के जीवन को और बेहतर बनाने की है। उन्होंने बताया कि दोनों महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट्स के लिए काफी तैयारी बीते हुए साल में ही कर ली गई। ISRO चीफ ने बड़ी और आधिकारिक घोषणा करते हुए कहा कि चंद्रयान 3 प्रोजेक्ट को मंजूरी मिल गई है और इस पर काम शुरू हो चुका है। उन्होंने कहा कि चंद्रयान 3 एकदम चंद्रयान-2 जैसा होगा, लेकिन इस बार सिर्फ लैंडर, रोवर और प्रोपल्शन मॉडल होगा। इसमें ऑर्बिटर नहीं भेजेंगे क्योंकि चंद्रयान-2 के ऑर्बिटर से इसमें मदद ली जाएगी। परियोजना की लागत पर सिवन ने कहा कि इस मिशन पर 250 करोड़ रुपए का खर्च आएगा। उन्होंने कहा कि चंद्रयान 3 का प्रक्षेपण अगले साल तक के लिए टल सकता है। वहीं उन्होंने मिशन गगनयान के बारे में भी बताया। सिवन ने कहा कि 2019 में गगनयान प्रोजेक्ट पर काफी काम हुआ है। इसके लिए 4 अंतरिक्ष यात्रियों की पहचान कर ली गई है और जनवरी के तीसरे हफ्ते से उन्हें ट्रेनिंग दी जाएगी। उन्होंने कहा कि गगनयान के लिए नेशनल एडवाइजरी कमेटी बनाई गई है। वहीं देश के दूसरे स्पेस पोर्ट के बारे में जानकारी देते हुए सिवन ने कहा कि इसके लिए भूमि अधिग्रहण का काम शुरू हो गया है। दूसरा पोर्ट तमिलनाडु के तूतीकोरिन में होगा। ऐसे में अब देश भर को इंतजार है दोनों मिशनों की लॉन्चिंग का, जब भारत अंतरिक्ष में इतिहास रचेगा। DBLIVE की रिपोर्ट।